बात करें हम भूगोल विषय की, तो भूगोल विषय का अध्ययन ग्लोब और मानचित्र के बिना नहीं किया जा सकता है। अगर हमें भूगोल विषय को अच्छे से जानना और समझना है तो हमें ग्लोब और मानचित्र का ज्ञान होना भी आवश्यक है। ग्लोब की हम बात करें तो ग्लोब दिखने में बिल्कुल पृथ्वी के समान होता है, यानी पृथ्वी की आकृति को दिखाने के लिए हम प्राय इसके प्रतिरूप या मॉडल ग्लोब का प्रयोग करते हैं। जैसा कि आप यहाँ इमेज में देख पा रहे हैं, हो सकता है आपने रियल लाइफ में भी ग्लोब देखा हो। तो जैसे पृथ्वी पर महाद्वीप और महासागर दिए गए हैं, ठीक वैसे ही ग्लोब पर महाद्वीप और महासागर दर्शाए जाते हैं। ग्लोब पर महाद्वीपों और महासागरों की आकृति और आकार बिल्कुल सही सही दिखाए जा सकते हैं, जिससे कि कोई भी छात्र या अभ्यर्थी ग्लोब की मदद से संपूर्ण पृथ्वी का अध्ययन कर पाता है। ग्लोब पर दूरियां और दिशाएं बिल्कुल सही होती हैं। देखिए, ग्लोब पर हम अक्षांश और देशांतर की मदद से किन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी, उनकी दिशा का अध्ययन कर पाते हैं। इसकी वजह से क्या है, दूरियां और दिशाएं बिल्कुल हम सही सही यहाँ पर इंगित होती हैं। तो हम किन्हीं दो स्थानों के मध्य दूरी कितनी है, कौन सा स्थान किसी स्थान के सापेक्ष में किस दिशा में पड़ेगा, ये सब बातें हम जान पाते हैं। लेकिन फिर भी ग्लोब की कुछ सीमाएं हैं। पहली बात यह, ग्लोब एक ठोस आकृति है। इसकी वजह से कहीं लाने ले जाने में, कहीं एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाने में हमें दिक्कत होती है। हम इसको आसानी से अपनी जेब में नहीं रख सकते हैं, आसानी से अपने बैग में नहीं रख सकते हैं, क्योंकि एक आकार में बड़ा होता है। इसके अलावा इस पर बहुत सारी डिटेल नहीं आ पाती है। इस पर हम चुनिंदा चुनिंदा जो महत्वपूर्ण स्थान है वही दर्शा सकते हैं। तो यहाँ पर ग्लोब की जो सीमाएं हैं वो बताई गई हैं। फिर भी ग्लोब पर स्थलाकृतियों, सड़कों, रेल मार्गों, नगरों और गांव आदि को भली भांति नहीं दिखाया जा सकता है। यानी ग्लोब पर हम जो यहाँ पर महाद्वीप है, महासागर है, वो तो दर्शा सकते हैं, लेकिन हम जो किसी स्थान विशेष को दर्शाना चाह रहे हैं, किसी स्थान विशेष की हम अधिकतर विशेषताओं को दर्शाना चाह रहे हैं, वो हम यहाँ पर नहीं दर्शा सकते। इस वजह से ग्लोब की कुछ ये सीमाएं भी हैं, यानी ग्लोब पर बहुत सारी डिटेल नहीं आ सकती है, कुछ चुनिंदा स्थान यहाँ पर दर्शाए जा सकते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये सब हम मैप पर दर्शाते हैं, यानी मानचित्र पर दर्शाते हैं। तो अब बात करते हैं मानचित्र की। तो मानचित्र की बात करें तो मानचित्र पृथ्वी के पूरे धरातल या उसके किसी भाग का किसी चपटी सतह पर किसी पैमाने के अनुसार प्रदर्शन है। देखिए, ग्लोब जो है त्रिआयामी आकृति होती है। त्रिआयामी का मतलब थ्री डी आकृति होती है। वहीं मानचित्र जो है दो आयामी आकृति है, यानी टू डी आकृति है। तो जब मानचित्र टू डी में होगा तो टू डी में करने की वजह से इस पर हम बहुत सारी डिटेल, बहुत सारी चीज़ें, तथ्य दर्शा पाते हैं। मानचित्र पर स्थलाकृतियों, सड़कों, रेल मार्गों, नगरों और गांव आदि को भली भांति दिखाया जा सकता है। यानी हम मानचित्र पर स्थलाकृति दिखा सकते हैं, सड़क, रेल लाइन, नगर हैं, गांव हैं, ये सब भली भांति हम दिखा पाते हैं। हम पूरे संसार या उसके एक भाग का मानचित्र बनाकर अपनी इच्छानुसार कई चीज़ें प्रदर्शित कर सकते हैं। यानी कि जरूरी नहीं है पूरे संसार का मानचित्र बनाएं, हो सकता है कि हम किसी स्थान विशेष का मानचित्र बनाएं और वहाँ पर जो डिटेल आ रही है उन डिटेलों को वहाँ पर दर्शा सकते हैं। तो मानचित्र के कुछ ये लाभ भी हैं। अब देखिए यहाँ पर मानचित्र के प्रकार बताए गए हैं कि मानचित्र कितने प्रकार के होते हैं। देश और उनके राज्य की जो सीमाएं प्रदर्शित करने वाले मानचित्र हैं इनको राजनीतिक मानचित्र कहा जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये भारत का राजनीतिक मानचित्र है, जहां पर भारत और भारत के जो संबंधित राज्य हैं वो दर्शाए गए हैं।
देखिए, कुछ मानचित्र पृथ्वी के भौतिक लक्षणों जैसे विभिन्न ऊंचाइयों की स्थलाकृतियों को प्रदर्शित करते हैं। इन स्थलाकृतियों में पर्वत आ जाते हैं, पठार, मैदान, नदियां, महासागर आदि प्रमुख होते हैं। तो ऐसे मानचित्र भौतिक मानचित्र कहलाते हैं। यहाँ पर भारत का ये भौतिक मानचित्र दिया हुआ है, जहाँ पर आप देख पा रहे हैं तो बहुत सारी पहाड़ियों का जिक्र किया गया है, नदियों का जिक्र किया गया है। भारत के जो इंडो गैंगेटिक प्लेन है, यानी सिंधु गंगा का जो मैदान है वो दर्शाया गया है, ये सब यहाँ पे दर्शाया गया है। तो आप ये देख पा रहे हैं जैसा कि, तो ये भारत का भौतिक मानचित्र है। इसके अलावा कुछ मानचित्र ऐसे होते हैं जो कि विभिन्न प्रकार के मौसम या वन, उद्योग या जनसंख्या आदि का वितरण प्रदर्शित करते हैं। यानी कहने का मतलब यह प्रमुख रूप से मानचित्रों का कोई ये नहीं है कि कोई पैमाना हो कि तीन चार तरीके के मानचित्र होंगे, हजारों तरीके के मानचित्र बनाए जा सकते हैं। डिपेंड करता है उनका जो ऊपर का जो हेडलाइन है वो किस प्रकार की है। हो सकता है कुछ मानचित्र ऐसे हों जो कि राज्यवार कितने राज्यों में भुखमरी के शिकार बच्चे हैं उनका वर्णन करते हों, कुछ मानचित्र ऐसे हों जो कि शिक्षा की स्थिति है उसका वर्णन करते हों। तो मानचित्र जो है तमाम तरह से मानचित्र बनाए जा सकते हैं। तो मानचित्र जो है प्रमुख जो हमारे उपयोग में लाए जाते हैं उनके बारे में मैंने यहाँ पर बताया कि राजनीतिक मानचित्र होते हैं, भौतिक मानचित्र होते हैं और कुछ मानचित्र जो हैं मौसम, वन, उद्योग, जनसंख्या आदि का विवरण प्रदर्शित करते हैं। अब देखिए, मानचित्र को देखने के लिए जरूरी यह है कि मानचित्र की दिशा का ज्ञान होना। अगर हमें मानचित्र की दिशा का ज्ञान हो जाता है तो मा-, मानचित्र को आसानी से समझ पाते हैं। तो मानचित्र पर उत्तर दिशा ज्ञात होने के बाद अन्य दिशाएं दक्षिण, पूर्व और पश्चिम आसानी से जानी जा सकती हैं और यही चारों दिशाएं दिक् सूचक यानी कंपास के चार प्रधान बिंदु कहलाती हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कंपास का जो बिंदु यहाँ पर दिया हुआ है, जिसमें ऊपर की तरफ नॉर्थ यानी उत्तर है, नीचे की तरफ जो है साउथ दक्षिण है, इधर आप पूरब, इधर आपका पश्चिम है और उत्तर और पूरब के बीच में जो स्थान ये दिया हुआ है, दिशा जो दी गई है, ये नॉर्थ ईस्ट है यानी उत्तर पूर्व है। वहीं पूर्व और दक्षिण के बीच में जो बीच में यहाँ पर दिशा ये दी गई है ये दक्षिण पूर्व है। तो ऐसे करके हम यहाँ पे पता कर पाते हैं। देखिए, ये कई बार क्या होता है कि इस तरह का दिक्सूचक ना देकर कई बार इस तरह का तीर दिया होता है। यानी बहुत सारे मानचित्र ऐसे होते हैं वहां पर केवल एक तीर बना होता है, केवल वहां पर उत्तर दिशा लिखी होती है। तो उत्तर दिशा का ज्ञान होने पर हमें बाद बाकी तीन दिशाएं और पता चल जाती हैं। यानी उत्तर दिशा हमें पता है ऊपर की तरफ है तो पता होगा हमें कि इधर पूर्व होगा, इस साइड में पश्चिम होगा और नीचे की तरफ दक्षिण होगा, तो हम आसानी से पता कर पाते हैं। तो इस तीर को हम क्या कहते हैं, इस तीर को उत्तर दिशा सूचक रेखा कहते हैं। अब बात करते हैं मानचित्र पैमाना कि मानचित्र पर जो दूरियां होती हैं वो कैसे दर्शाई जाती हैं। देखिए, कुछ मानचित्रों में पैमाना रेखा के द्वारा नहीं दिखाया जाता, अपितु शब्दों में लिख दिया जाता है। यानी कुछ मानचित्र ऐसे होते हैं जहां पर पैमाना किसी रेखा के द्वारा नहीं दिखाया जाता है बल्कि शब्दों में लिखा होता है। जैसे मानचित्र में ऐसे करके डॉट होते हैं, तो जैसे मान लीजिए ये, मान लीजिए ये, ये जो दूरी है इनके बीच की, इसकी दूरी एक सेंटीमीटर है। इसका मतलब क्या हो गया कि एक ब्लॉक के बीच की दूरी, यानी इस ब्लॉक से लेकर इस ब्लॉक के बीच की दूरी कितनी होगी, एक किलोमीटर की दूरी है। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि कुछ मानचित्रों में पैमाना रेखा के द्वारा नहीं दिखाया जाता है अपितु शब्दों में लिख दिया जाता है, जैसे एक सेंटीमीटर बराबर एक किलोमीटर। तो यहाँ पर आपकी किताब से ही एक मानचित्र यहाँ पर दिया हुआ है जो कि मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है।
इसके अलावा मानचित्रों में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं मानचित्र के रूढ़ चिन्ह, जिनकी मदद से हम कुछ यूनिवर्सल चीज़ें हैं उनको आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि ये जो चीज़ें हैं ये कौन कौन सी चीज़ें हैं। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये जो निशान है फोर्ट का निशान है, इस तरह का निशान चर्च का होता है, ये पैगोडा का निशान है, ये ग्रेवयार्ड यानी कि जो समाधान होता है यहाँ पर कब्र वगैरह बनी होती है उसका चित्र है, ये छतरी का चित्र है, ये मस्जिद का जो है साइन है, ये टेम्पल का साइन है, पीओ जो है पोस्ट ऑफिस को इंगित करता है, पीएस का मतलब पुलिस पुलिस स्टेशन है, आरएच का मतलब रेस्ट हाउस है। तो ये सब चीज़ें हैं, ये कुछ यूनिवर्सल साइन हैं जो कि मानचित्र में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो मानचित्र पर विभिन्न लक्षणों जैसे मकान, कुआं या पेड़ की वास्तविक आकृतियां और आकार दिखाना संभव नहीं होता है, इसलिए इन्हें चिन्हों की सहायता से मानचित्र पर शीघ्र और सरलता से साफ साफ और आसानी से पढ़ा जा सकता है। यानी कहने का मतलब यह है कि मानचित्र पर किसी वास्तविक भवन की आकृति, किसी वास्तविक पेड़ की आकृति दिखा पाना संभव नहीं है, तो हम क्या करते हैं, रूढ़ चिन्हों का इस्तेमाल करते हैं जिससे कि हम इंगित कर पाएं कि फलानी फलानी जगह पर ये मानचित्र में ये ये चीज़ें मौजूद हैं। सारे संसार में इन चिन्हों के प्रयोग के बारे में एक सर्वमान्य समझौता हो गया है और इन चिन्हों को रूढ़ चिन्ह कहा जाता है। यानी इन चिन्हों के विषय में पूरे संसार में एक समझौता हो गया है और उसी के आधार पर ये चिन्ह विकसित किए गए हैं, इनका प्रयोग मानचित्रों में किया जाता है। तो इन चिन्हों को रूढ़ चिन्ह कहा जाता है। अब आते हैं रेखा चित्रों पर। देखिए, रेखा चित्र की बात करें तो गूगल मैप के ज़माने से पहले रेखा चित्रों का एक अहम महत्व था। हालांकि आज के ज़माने में तो हर व्यक्ति क्या करता है, अपना मोबाइल में नेविगेशन ऑन किया अपनी लोकेशन के आधार पर और मैप लगा लिया तो आसानी से पहुंच जाते हैं। लेकिन पहले के समय में जब गूगल इतना प्रचलन में नहीं था, आपका जो फोर जी का युग नहीं था, उससे पहले रेखा चित्र का ही सहारा लिया जाता था। कोई व्यक्ति अगर किसी नवीन स्थान पर जा रहा है तो किसी ना किसी जानकार कैंडिडेट से वो क्या करता था, एक रेखा चित्र बनवा लेता था, इसकी मदद से वो आसानी से उस स्थान पर पहुंच पाता था। ऐसा मेरे साथ कई बार हुआ है। मेरे पापा मुझे बना के देते थे, जैसे बहुत सारे शहर जो कि मेरे पापा ने देखे थे, मैंने नहीं देखे थे, तो कभी-कभी उनमें जाना होता था तो पापा बताते थे कि बस स्टैंड पर पहुंचने के बाद आपको किस दिशा में जाना है, उधर कितना मुड़ना है, आपको आगे क्या पड़ेगा, कौन सा स्थान पड़ेगा, तो एक पेपर पर बना के देते थे और उसकी मदद से मैं आसानी से उन स्थानों पर पहुँच भी पाता था। तो रेखाओं के द्वारा बने ऐसे चित्र को जिसमें दूरियों को सही ढंग से नापे बिना ही दिखाया जाता है, ये रेखा चित्र या स्केच कहलाते हैं। रेखा चित्र का लाभ यह है कि इसे शीघ्रता से बनाया जा सकता है। इसमें किसी क्षेत्र के कुछ विशेष भूचिन्हों को दिखाया जाता है। देखिए, आपके सामने यहाँ पर आपकी किताब का एक रेखा चित्र यहाँ पर दिया हुआ है। इसमें दो छात्र हैं, एक तो राजू है, दूसरा रोशन है। तो दोनों स्कूल में बैठे हैं और दोनों अपना अपना एड्रेस शेयर कर रहे हैं कि भाई मेरा एड्रेस, मेरा घर जो है कहाँ पर पड़ेगा, यानी हमारा विद्यालय ये है तो हम विद्यालय के किस साइड में पढ़ते हैं और आप विद्यालय के किस साइड में आपका घर है। तो राजू ने बताया है कि मेरा घर इस साइड में पड़ेगा, तो राजू ने पूरी लोकेशन बताई है रेखा चित्र के माध्यम से। ठीक रोशन ने भी अपने घर की लोकेशन बताई है, उसके आधार पर यहाँ पर क्या है, एक रेखा चित्र तैयार हो गया है। तो रेखा चित्र में क्या है, कोई सटीक दूरी नहीं होती है, एक अनुमान होता है। जो जो स्थान होते हैं उन स्थानों को ध्यान में रखकर एक अनुमान बताया जाता है कि ये ये स्थान आपके पड़ेंगे और इन इन स्थानों से आपको यहाँ यहाँ पर मुड़ना है और एंड में फाइनली आप इस स्थान पर पहुंच जाएंगे। तो रेखा चित्र सरल, सहज और आसानी से बनाए जा सकते हैं, जिनकी मदद से हम ये पहचान पाते हैं कि कौन सा स्थान कहाँ पर पड़ेगा।
रेखा चित्र के बाद अब आपके मापचित्र आ जाते हैं। देखिए, मापचित्र बड़े पैमाने पर बनाया गया चित्र है जिसमें विस्तृत विवरण दिया गया होता है। मापचित्र में आपको पर्टिकुलर कोई लोकेशन दी जाती है और उस लोकेशन का आपको विस्तृत विवरण देना होता है। जैसे आपको क्लासरूम की लोकेशन दी गई है तो आपको क्लासरूम के बारे में बताना है क्लासरूम में क्या-क्या मौजूद है। तो आप बताते हैं क्लासरूम में दो विंडो हैं, दो खिड़कियां हैं, बीच में ब्लैक बोर्ड है, ब्लैक बोर्ड के सामने जो टीचर है उनकी चेयर होती है, उसके सामने टेबल होती है, इधर तीन रो होती हैं, तीन रो में बच्चों की डेस्क और बेंच पड़ी हुई हैं, पीछे की तरफ दो दरवाजे हैं और इन दो दरवाजों के बीच में अलमारी है जिसमें बच्चे अपना सामान रख सकते हैं, अपनी किताबें, अपनी नोटबुक्स वगैरह रख सकते हैं। तो ये क्लास का विस्तृत मापचित्र है जिसमें क्लास का विस्तृत विवरण दिया गया है। मापचित्र और मानचित्र में यहाँ अंतर दिया हुआ है। देखिए, मापचित्र में यहाँ एक सेंटीमीटर की दूरी जमीन की एक मीटर की दूरी को दिखाती है, वहीं मानचित्र पर एक सेंटीमीटर की दूरी जमीन पर एक किलोमीटर की दूरी को दिखाती है। तो पहला तो अंतर ये है। मापचित्र में एक छोटे क्षेत्र को बड़े पैमाने पर दिखाया जाता है, किंतु मानचित्र में क्या करते हैं, एक बड़े क्षेत्र को हम छोटे पैमाने पर दिखाते हैं। मानचित्र में बहुत बड़े क्षेत्र को दिखाया जाता है, इस वजह से हम उसमें केवल प्रमुख लक्षणों को ही दिखा सकते हैं। यानी कहने का मतलब क्या है, जब हम किसी बड़े क्षेत्र को एक छोटे क्षेत्र में दिखाएंगे तो उस बड़े क्षेत्र के हम प्रमुख प्रमुख लक्षणों को ही मानचित्र में रख सकते हैं, जबकि मापचित्र में इसका उल्टा होता है। मापचित्र में छोटे छोटे क्षेत्र के जो अधिकाधिक लक्षण हैं उनको दर्शाने का प्रयास किया जाता है। मानचित्र एक बहुत बड़े क्षेत्र जैसे महाद्वीप, देश या देश के किसी भाग को दिखाने के लिए उपयोगी होता है, जबकि मान मापचित्र क्या है, मापचित्र किसी स्थान विशेष की विशेषता बताने के लिए बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ की डिफरेंस हैं मापचित्र और मानचित्र में, जो कि मैंने आपके सामने यहाँ पर रखे हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए आज के बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।